हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास 11 केमिस्ट्री का उनिय नंबर 6 जो है हमारा थर्मो डाइनमिक्स उसके हैं रिटन नोट्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे ये आप सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो जल्दे से जल्दे जाकर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी साथ बेल नोटिफिकेशन को फिरस कर लीजिए ऊंगे वाली upcoming videos का notification आपको मिल जाए तो हम इनके contents के बारे में देखती है सबसे बहले thermodynamics क्या होता है वो आपको बताया गया है तो इसके सम basic concepts then types of system open system closed system isolated system उसके बारे में बताया गया है macroscopic system ठीक है यह सारे types आपको दिए गये हैं तो अगर आप इस chapter की hard copy चाहते हैं तो उसका link का आपको हमारे description box में मिल जाएगा आप वहां से जाकर इसकी hard copy को easily order कर सकते हैं यह hard copy within 5-7 days के अंदर आपके हमारे द्वारा आपकी घर तक deliver करवा दी जाएगी ठीक है different types of enthalpies of reactions वो बताया गया है enthalpy of formation enthalpy of bond association enthalpy of ionization ठीक है enthalpy of solution इस सारी enthalpy आपको यहां पर बताय गई है ठीक है then importance then entropy क्यों होती है वो आपको यहां पर बताया गया है entropy change for a reversible process ठीक है वो आपको यहां पर मिल जाएगा सारा Gibbs free energy क्या होती है वो आपको बताया गया है free energy change उसके बारे में आपको यहां मिल जाएगा ठीक है spontaneous and non-spontaneous process पहले spontaneous spontaneous के बारे process के बारे मिल जाएगा है ठीक है the non-spontaneous process के बारे मिल जाएगा है ठीक है overall हमारा सारा कुछ आपको यहां पर मिल जाएगा third law of thermodynamics वो यहां पर मिल जाएगा तो guys अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment जरूर कीजिए और साथ ही साथ मेरे इस चैनल को subscribe कीजिए thank you